पहिली इकाई, पहली कविता हे मातृभूमि, इस कविता के बारे में आज पढ़ने वाले हैं। तो यहाँ हे मातृभूमि के कवि है राम प्रसाद बिस्मिल। कवि का परिचय इस प्रकार। कवि का जन्म अठारह सौ सत्तानवे शाहजहांपुर, उत्तर प्रदेश में हुआ और मृत्यु 1927 गोरखपुर, उत्तर प्रदेश में हुआ। राम प्रसाद बिस्मिल भारत के महान स्वतंत्रता सेना ही नहीं, सेनानी ही नहीं, बल्कि उच्च कोटि के कवि, अनुवादक, बहुभाषाविद व साहित्यकार भी थे। अपने देश की आज़ादी के लिए अपने प्राणों की आहुति दे दी। बिस्मिल उपनाम के अतिरिक्त आप राम और अज्ञात के नाम से भी लेख व कविताएं लिखते थे। प्रमुख कृतियां है मन की लहर, आत्मकथा आदि। अब इस कविता में, प्रस्तुत कविता में प्रसिद्ध क्रांतिकारी और स्वतंत्रता सेनानी राम प्रसाद बिस्मिल ने अपनी प्यारी जन्मभूमि के प्रति अपनी भक्ति भावना और प्रेम को अभिव्यक्त किया है। कवि की कामना है कि वे सदा मातृभूमि की सेवा करते रहे और खुशी-खुशी देश हित में अपने प्राण निछावर कर दे। और इसी प्रकार इस कविता में ये भाव बताया है। तो चलो आज कविता के बारे में देखते हैं। हम पहले कविता एक लय के साथ गाएंगे। हे मातृभूमि तेरे चरणों में मैं शीश नवाऊं, मैं भक्ति भेंट अपनी तेरी शरण में लाऊं, तेरी शरण में लाऊं। माथे पे तू हो चंदन, छाती पे तू हो माला, जीवा पे गीत तू हो मेरा, तेरा ही नाम गाऊं, तेरा ही नाम गाऊं। हे मातृभूमि तेरे चरणों में शीश नवाऊं, मैं भक्ति भेंट अपनी तेरी शरण में लाऊं। जिससे सपूत उपजे श्री राम कृष्ण जैसे। उस धूल को मैं तेरी निज शीश पे चढ़ाऊं। हे मातृभूमि तेरे चरणों में शीश नवाऊं। मैं भक्ति भेंट अपनी तेरी शरण में लाऊं। माई समुद्र जिसकी पदरज को नित्य धोकर करता प्रणाम तुझको मैं वे चरण दबाऊं, मैं वे चरण दबाऊं। हे मातृभूमि तेरे चरणों में शीश नवाऊं, मैं भक्ति भेंट अपनी तेरी शरण में लाऊं। सेवा में तेरी माता मैं भेद भाव तज कर, वह पुण्य नाम तेरा प्रतिदिन सुनु सुनाऊं। हे मातृभूमि तेरे चरणों में शीश नवाऊं, मैं भक्ति भेंट अपनी तेरी शरण में लाऊं। तेरे ही काम आऊं, तेरा ही मंत्र गाऊं, तेरे ही काम आऊं, तेरा ही मंत्र गाऊं। मन और देह तुम पर बलिदान मैं जाऊं, बलिदान मैं जाऊं। हे मातृभूमि तेरे चरणों में शीश नवाऊं, मैं भक्ति भेंट अपनी तेरी शरण में लाऊं, तेरी शरण में लाऊं। कवि कहते हैं, कवि ने इस कविता में मातृभूमि की सेवा करना यही परम कर्तव्य माना है। हे मातृभूमि तेरे चरणों में शीश नवा। इस पंक्तिया में कवि कहते हैं, हे मातृभूमि मैं तेरे चरणों में अपना सिर झुकाना चाहता हूँ, मैं अपना सिर झुकाता हूँ। शीश है ना सिर, नवाओ है ना झुकाना, नवाना है ना झुकाना है ना। कवि कहते हैं, हे मातृभूमि मैं तेरे चरणों में अपना सिर झुकाता हूँ, मैं अपनी भक्ति रूपी भेंट लेकर तेरी शरण में आना चाहता हूँ। यानी कवि इस प्रकार की सेवा करना चाहते हैं। कवि कहते हैं कि मैं अपनी भक्ति रूपी भेंट लेकर तेरी शरण में आना चाहता हूँ।
आगे चलकर दूसरी पंक्तियाँ में कवि कहते हैं, माथे पे तू हो चंदन। इस पंक्तियाँ में कवि कहते हैं, माँ मेरे मस्तक पर तुम ही चंदन के समान विराजित हो। लोग अपने मस्तक पर चंदन लगाते, तो माँ मैं चंदन की जगह, चंदन की समान मेरे मस्तक पर तुम ही चंदन के समान विराजित हो। तुम ही मेरे हृदय पर माला के समान सुशोभित हो। माँ मेरी जिह्वा पर तेरा ही नाम हो और मैं सदा तेरा ही गुणगान करता रहूँ। जिह्वा यानी जीभ। तो कवि कहते हैं कि माँ मेरे जिह्वा पर केवल आपका नाम रहेगा और सदा ही मैं आपका गुणगान करता रहूँ। कवि आगे चलकर अगली पंक्तियाँ में कहते हैं, जिससे सपूत उपजे, जिससे सपूत उपजे, सपूत यानी सुपुत्र, सपूत यानी सुपुत्र और उपजे यानी पैदा हो। कवि इस पंक्तियाँ में कहते हैं, इसी भूमि ने श्री राम और कृष्ण जैसे सुपुत्र को जन्म दिया। ऐसी मातृभूमि की रज को मैं अपने नित्य, मैं नित्य अपने शीश पर चढ़ाना चाहता हूँ। शीश है ना शीर, यानी जिस भूमि ने राम और कृष्ण जैसे सुपुत्र को जन्म दिया, ऐसी मातृभूमि की रज, रज, रज का मतलब होता है धूल। ये धूल मैं अपने चरणों में लगाऊँ। जिस प्रकार अपन भगवान की रक्षा अपने माथे पर लगाते, उसी प्रकार भगवान के स्वरूप कवि यहाँ कहते हैं कि ऐसी मातृभूमि की रज को मैं नित्य अपने शीश पर चढ़ाना चाहता हूँ। आगे की पंक्तियाँ में कवि कहते हैं, माई समुद्र जिसकी पदरज को नित्य धोकर। इस पंक्तियाँ में कवि कहते हैं, माँ समुद्र सदा तुम्हारे जिन चरणों को धोकर तुम्हें प्रणाम करता है। हिंदुस्तान में कहा जाता है कि जो समुद्र है वह अपना, अपनी माँ मातृभूमि का चरण धोता है। तो इसी प्रकार यहाँ कहते हैं, हे माँ समुद्र सदा तुम्हारे जिन चरणों को धोकर तुम्हें प्रणाम करता है, मैं उन चरणों को दबाना चाहता हूँ, उन चरणों की सेवा करना चाहता हूँ। यानी करता प्रणाम तुझको मैं वे चरण दबा।
कवि कहते हैं कि जो समुद्र आपके पैर धोकर प्रणाम करता है, उसी चरणों को, उन चरणों को मैं दबाना चाहता हूँ और आपकी चरणों की सेवा करना चाहता हूँ। आगे चलकर कवि आगे की कवि पंक्तियों में कहते हैं, सेवा मैं तेरी माता, मैं भेदभाव तज इस पंक्तियाँ में कवि कहते हैं, तजकर ने त्याग कर, त्याग करना। माता, मैं हर तरह का भेदभाव त्याग कर तेरी सेवा करना चाहता हूँ, क्योंकि इस पृथ्वी पर बहुत सारे लोग हर प्रकार के भेदभाव करते हैं, लेकिन कोई भी भेदभाव रहे, मैं उसे नहीं मानूँगा। सभी भेदभाव त्याग कर मैं तेरी सेवा करना चाहता हूँ। मैं चाहता हूँ कि प्रतिदिन तेरा ना पुण्य नाम ही सुनूं और दूसरों को भी सुनाऊं। यानी आपका नाम पुण्य है, पुण्यमय है, और ये पुण्यमय नाम मैं प्रतिदिन, मैं चाहता हूँ कि प्रतिदिन तेरा पुण्य नाम ही सुनूं और दूसरों को भी सुनाऊं। यानी जो मैं सुनने का काम करता हूँ वही आपका नाम ही सुनता हूँ, और ये नाम आपका पुण्यमय है और ये दूसरों को भी सुनाना चाहता हूँ। आखिर की पंक्तियाँ में कवि कहते हैं, तेरे ही काम आऊँ तेरा ही मंत्र। इस पंक्तियाँ में कवि कहते हैं, मैं मंत्र के रूप में तेरा ही नाम जपता रहूँ। मैं हमेशा जिस प्रकार ऋषि मुनि या कोई भक्ति करने वाला व्यक्ति मंत्र जपता है, उसी प्रकार मैं मंत्र के रूप में मैं तेरा ही नाम जपता रहूँ। यानी मेरे लिए जो मंत्र है वो आपका नाम है। मैं मंत्र के रूप में तेरा ही नाम जपता हूँ, जिस भी रूप में हो सके, कोई भी रूप हो, जैसी जैसी परिस्थिति आए, जिस जिस रूप में मैं रहूँ, सभी रूप में मैं तेरे लिए हो समर्पित रहूँ। यानी कोई भी परिस्थिति में, कोई भी रूप में हमेशा मैं आपके लिए समर्पित रहूँ। मैं अपना तन और मन तेरे लिए बलिदान कर दूँ। यानी मेरा सर्वस्व आपके लिए मैं बलिदान करना चाहता हूँ, समर्पित करना चाहता हूँ, और तन मन देकर मैं आपकी मन पूर्वक सेवा करना चाहता हूँ। इसी प्रकार तेरे ही काम आऊँ, मैं हमेशा आपके काम में हूँ, और जो मंत्र रहेगा वो आपके नाम का ही रहेगा, और आप यानी तेरा ही नाम जपता रहूँ, जिस भी रूप में हो सके उसी रूप में मैं समर्पित रहूँ। मैं अपना तन और मन तेरे लिए हमेशा बलिदान कर सकूँ। इस प्रकार कि कवि अपनी सेवा करने के वृत्ति के बारे में अपने भाव को स्पष्ट करते हुए इस कविता में उन्होंने बताया। तो इस कविता में कवि ने, क्योंकि कवि भी एक स्वतंत्र सेनानी है। स्वतंत्र सेनानी का मतलब आपको मालूम है, मातृभूमि की रक्षा करना। मातृभूमि की रक्षा करने के लिए स्वतंत्र सेनानी को सर्वस्व छोड़कर, अपना घर त्याग कर माँ की सेवा करने के लिए हो सके तो अपनी जान भर, जान भी निछावर करनी पड़ती है। और इसीलिए कवि इस कविता में कोई भी हालत में, कोई भी रूप में, कोई भी परिस्थिति में माँ की सेवा करना यही परम उद्देश्य कवि का है। तो इस प्रकार अपनी भावना प्रस्तुत करते हुए यहाँ कविता समाप्त हो जाती है। तो आज अपना, आज ये जो है ये कविता का अर्थ आपको मैंने समझा दिया है, बताया है। तो आशा रखता हूँ कि इस कविता आपको समझी होगी।